कहानी की शुरुआत में हम कुछ लोगों को बीच पर एंजॉय करते हुए देखते हैं। वहाँ पर डग नाम का एक लड़का भी अपने पेरेंट्स के साथ हॉलीडे मनाए, मनाने आया हुआ था, जो एक किताब पढ़ रहा होता है। थोड़ी देर बाद वह समुद्र के किनारे का नज़ारा देखने के लिए अपनी कार से बाहर देखता है। इसके कुछ देर बाद वह लोग अपने लेक हाउस पर पहुँच जाते हैं और अपना सामान नीचे उतारते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि लेक के किनारे बहुत सारे नाव खड़े हैं। वहाँ डग जाता है और अपने दोस्त से मिलता है, जो उसे बताता है कि इस बार यहाँ बहुत सारी लड़कियाँ आई हुई हैं और वो लोग बहुत सारे मज़े करने वाले हैं। और वो कहता है कि इस बार गर्मियाँ मज़ेदार होने वाली हैं। इसके बाद वो लोग वहाँ से बाहर जाते हैं और जहाँ एक आदमी आता है, इंस्ट्रूमेंट के तार निकाल देता है। इसके बाद म्यूजिक बजाने वाला रुक जाता है। लोग नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन जल्दी वो आदमी म्यूजिक बैंड के साथ गिटार बजाने लगता है। वह लोगों को काफ़ी पसंद आता है। डक का दोस्त अपने अप राउंडर पहनता है और कहता है कि अब गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। इसके बाद डग अपने घर जाता है और आवाज़ देकर कहता है कि वह घर आ गया, लेकिन उसे पता चलता है कि घर पे कोई नहीं है। वो अपने कमरे में जाता है और कुछ तस्वीरें देखने लगता है। जब वो खिड़की से बाहर देखता है तो उसे एक कपल दिखाई देता है जब वहाँ आए हुए थे। इनका नाम इलिट और लीना है। जब डिग लीना को देख रहा था तो वो बहुत ही खूबसूरत थी। वह लगातार उसे देख रहा होता है, लेकिन जल्दी वह लोग घर के अंदर चले जाते हैं। डग फिर लीना को देखने की कोशिश करता है। जैसे लीना उसकी तरफ देखती है वो डर जाता है, खिड़की से हट जाता है ताकि लीना उसे देख ना पाए। अब इसके बाद डग उसे देखने के लिए अपनी साइकिल लेता है और जानबूझकर उसे रिपेयर करने लगता है और लीना को झुककर अपने जूते से दूर निकलते हुए देखता है। इसके बाद डग अपने दोस्त के पास जाता है और वो लोग फिर से लड़कियों के बारे में बातें करते हैं। इसके बाद वो लोग एक चटाई लेकर एक पुराने नाव के अंदर आ जाते हैं, जिसकी दूसरी तरफ उन्हें किसी की हंसने की आवाज़ आती है। इसके बाद डग वहाँ पर घर वापस आता है और देखता है कि वहाँ एक नई पड़ोसी आई हुई है। डग के पिता उन्हें एक नई पड़ोसी से मिलने जुलने के लिए बुलाते हैं, जो कि एलिट और लीना होते हैं। डग उनसे मिलने जाता है, जहाँ पर एलिट डग से बात करता है। एलिट कहता है कि डग के पिता ने उन्हें बताया कि वह नाव के बारे में बहुत कुछ जानता है। वो डग को अपनी नाव में काम करने के लिए कहता है और वो इसके लिए हायर कर लेंगे, जहाँ पर उसे घास काटने के काम से ज़्यादा पैसे मिलेंगे। अगले दिन डग एलिट और लीना अपने नाव पे जाता है, जहाँ पर लीना कॉमर्स करके बाहर आती हुई है, जहाँ पर लीना नहाने के लिए जाती है और डग उसे देख रहा होता है। लीना अपने कपड़े उतारती है और डग उसे तब भी देख रहा होता है। तभी वहाँ इलियट आ जाता है और पूछता है कि नाव वो कैसी है। तब वो कहता है कि नाव को कुछ कॉस्मेटिक नुकसान हुआ है। कहता है कि वह कुछ दिन के लिए बाहर जा रहा है। इसके बाद वो लोग डग की पेमेंट की बात करेंगे, जहाँ डग कहता है कि वह इस काम के लिए बारह डॉलर लेगा, लेकिन इलिट कहता है कि उसे बीस डॉलर देगा। इसके बाद रात को डग फिर से पड़ोसियों के घर की तरफ देखता है। लीना अपने कमरे में कपड़े बदल रही थी, लेकिन तभी वहाँ इलिट आ जाता है और लीना के साथ जबरदस्ती करने लगता है, जिसे देख के डग अपना मुंह मोड़ लेता है। अगले दिन अलर्ट अपनी कार से लेकर गुजर रहा होता है, तभी वहाँ पे गार्ड आ जाता है और कहता है कि अपना आईडी कार्ड दिखा। इलिट अपना आईडी कार्ड दिखाता है, तभी वहाँ डग आ जाता है और कहता है कि ये गार्ड थोड़ा कड़क है। इलिट कहता है कि उसे ये पसंद है। इसके बाद डग और इलिट नाव पर होते हैं। डग इलिट से पूछता है कि उसे अपनी शोहरत कैसे हासिल की है और ये लेट कहता है कि ये सब कुछ पैसे पर्सनैलिटी का कमाल है। इसके बाद सीन बदलता है और डग अपने कमरे की खिड़की से लीना को कहीं बाहर जाते हुए देखता है।
थोड़ी देर बाद उसे लीना के चिल्लाने की आवाज़ आती है और भागते हुए उसके पास जाता है। वो देखता है लीना डरी हुई कार के बाहर खड़ी है। वो कार में एक मकड़ी को देख के डर गई थी। डग उस मकड़ी को कार से निकालता है और उसे कुचल कर मार देता है। इसके बाद कार को ठीक करता है और इस बीच लीना उसके पास आ जाती है और जिससे वह घबरा जाता है। नरगिस के बारे में अपने दोस्त को बताता है और उसका दोस्त एलियन से बचकर रहने के लिए कहता है, क्योंकि उसे वह खतरनाक नजर आता है। जब डग अपने काम से घर वापस आता है तो उसके लिए लीना घर के बाहर बैठी दिखाई देती है। वह लीना के पास जाता है और लीना उसे बताती है कि उसके घर की चाबी खो गई है और वह घर के बाहर रह गई और घर के अंदर जाने के लिए उसे डग की मदद चाहिए। वो डग को कहती है कि वो इस बारे में किसी को ना बताए क्योंकि अब उसके पति ने उसे ध्यान रखने को कहा है। तभी अचानक बारिश शुरू होती है और लीना डग को पत्थर से खिड़की तोड़कर अंदर जाने को कहती है ताकि वो अंदर जाकर दरवाज़ा खोल सके। डग उसकी बात मानकर अंदर आता है और किसी तरह दरवाज़ा खोल देता है। इसके बाद लीना उन्हें उसे इनवाइट करती है, उसके साथ ड्रिंक करने के लिए कहती है। वो लोग बात करने लग जाती हैं और लीना कहती है कि डग को चोट लग गई। लीना उसकी चोट को साफ करने लगती है और बहकी हुई आवाज़ में कहती है कि वो ठीक हो जाएगा। इसके बाद डग उसे किस कर देता है और इससे उस बात की माफ़ी माँगता है और ये कहता है कि ये किस अच्छी नहीं थी, लेकिन लीना को इससे कोई परेशानी नहीं होती है और फिर अच्छी तरह की कर करने की कोशिश करती है। वो दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। लीना अपने कपड़े उतारने लगता लगती है, जिसमें डग उसकी मदद करता है। वह दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। अगले दिन वो पलक पर एक साथ उठते हैं। लीना कहती है कि ये डग रिलेशनशिप बनाने में बहुत अच्छा है। वो पूछती है कि क्या वो पहले भी कभी किसी लड़की के साथ रह चुका है। तब डग कहता है कि उसकी तीसरी बार किसी के साथ रिलेशन बनाया था। इसके बाद लीना उसे बगल में लेट जाती है। कुछ टाइम बाद डगर अपने घर जाता है और मुस्कुरा रहता रहता है। वो लीना के साथ बिताए पल को याद करके खुश हो रहता है। इसके बाद वो अपने दोस्त के पास जाता है और अपने दोस्त को बताता है कि रात को डग ने गलती से उसे कॉल कर दिया था। उसका दोस्त उसे वो आवाज़ सुनता है और वो डग की तब की आवाज़ थी जब वो लीना के साथ सेक्स कर रहा था। इसके बाद उसका दोस्त कुछ लड़कियों की तरफ इशारा करता है और कहता है कि वो उसके साथ रिलेशन बना सकता है, लेकिन डग उसकी बात को अनसुना कर देता है। इसके बाद कुछ दिन डग लगातार लीना की पर नज़र बनाए रखता है, उसके लिए वर्कआउट करना शुरू कर देता है। एक दिन वो नाम पर काम कर रहा काम कर रहा था, तभी लीना वहाँ आती है और कहती है कि ये लेट ने उसे डक के काम करने के लिए भेजा है। वो लोग नाव के अंदर जाते हैं। लीना उसे पर्दे गिराने को करती है और डक पर्दा लगा देता है। लीना उसके साथ फ्लर्ट करती है, उसके कपड़े निकालती है, वो दोनों एक दूसरे को किस करते हैं, वो फिजिकल हो जाते हैं। डग बार में काम कर रहा होता है, तभी वहाँ लीना अपने पति के साथ होते हैं। डग उसे देखता है, लेकिन तभी उसका दोस्त पीछे से आकर खड़ा हो जाता है। उसे लड़कियाँ दिखाता है और उन्हें कहता है कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि आज रात कुछ अच्छा आने वाला है। उस अगले दिन डग अपनी साइकिल से कहीं जा रहा था, तभी वो देखता है कि एलियट एक दुकान में रुका है। वो भी रुक जाता है, उसकी दुकान के अंदर जाता है और वो एक लीना को पिछले दरवाजे से बाहर जाते हुए किस करने के लगता है। फिर वही सेक्स करते हैं। लेकिन इस बीच एलियट लीना को ढूंढना ढूंढता उस तरफ आ जाता है और उसे देख कर लेना और डक रुक जाता। कुछ देर बाद लेट उस नाव को देखता है, फिर डक काम कर रहा था, कहता है कि वह ठीक नहीं कर रहा। इसके बाद वह डक को भाषण देते हुए कहता है कि डक को देखकर उसे उस, अप, उस अपने दिन याद आते हैं जब वो मेहनत करता था, इसलिए वो इतना काम दे रहा है। वो कहता है कि कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जा रहा है, इससे फ़ायदा उठाकर डक क्लीनर से मिलने के लिए वो लीना के साथ मिलकर बेड पर पिकनिक मनाता है, जहाँ वो लोग कुछ इंटीमेट बातें कर रहे हैं। इसके बाद लीना उसे फ़ोन देती है, कहती है कि इलिट बहुत ही गुस्से वाला और खतरनाक इंसान है, इसलिए फ़ोन पर बात करने की उसकी मदद करेगा। अब उसके बाद डग भागते हुए किचन में जाती है और लेकिन डग भी उसके पीछे आ जाती है, लेकिन खिड़की बाहर उस माली उन्हें देख लेता है। कुछ देर बाद डग नाव की तरफ़ जाता है, देखता है कि वहाँ पर नाव पे खड़ा है। वो डरते डरते नाव की तरफ़ चढ़ जाता है। लीना इलिट के साथ देखता है, फिर डग से नाव को खोलकर पानी में उतारने के लिए कहता है ताकि वो ये पता कर सके कि नाव समुद्र में चलने लायक है कि नहीं। नाव की सवारी करते समय टीम बीम से टकराने वाला होता है, लेकिन वह किसी तरह झुककर अपने आप को बचा लेता है। यहाँ इलियट को कुछ औरतें सलाह देती है कि इलियट उससे पूछता है कि क्या उसकी कोई गर्लफ्रेंड है, तो डक कहता है कि हाँ उसकी गर्लफ्रेंड है। अचानक नाव का इंजन बंद हो जाता है। इलियट उसे चेक करने जाता है, लेकिन उसके बाद लीना थोड़ी देर बाद डक को बताती है कि वह वह तलाक के बारे में सोच रही है। तभी वहाँ डक आ जाता है और डक नाव ठीक करने के लिए कहता है। उस रात लीना डक को कॉल करती है और रो रही होती है। ली लीना उसे बताती है कि इलियट ने उसे बहुत मारा, अब वो बिजनेस के सिलसिले से बाहर गया। इसके बाद तुरंत हॉस्पिटल जाता है और उसे कहता है कि उसे पुलिस को ये सब कुछ बता देना चाहिए, लेकिन लीना उसे रोक देती है। वो लोग घर चले जाते हैं। इसके अगले दिन डक काम कर रहा होता है और तभी लीना का कॉल आता है, जो कि किराने पे धूप धूप सेक रही थी। डक को अपने पास बुलाती है और वह दोनों एक पुराने नाव में सेक्स करते हैं। उसे कहती है कि उसके साथ वो आज़ाद महसूस करती है। उसे इलियट और उसकी पहली बीबी के बारे में बताती है, कहती है कि वो लोग अभी भी कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हुए हैं। इसके बाद डक का दोस्त हरकतों के बारे में पता लगाने की कोशिश करता है, कहता है कि उसने उसके लिए एक लड़की को, लेकिन डग उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता। उसके बाद वह घर वापस आ जाता है, देखता है कि एलियन वापस आ गया है। कभी अचानक उसे लीना का कॉल आता है, वह तुरंत अपने कमरे में जाता है, लीना से बात करता है जो उसके पीछे खड़ी होती है। वह उसे तुरंत अपने साथ चलने को कहती है क्योंकि वो डग को ज़रूरत थी। इसके बाद वह तुरंत घर जाता है, जहाँ उसे पता चलता है कि लीना और इलियट के बीच लड़ाई हो गई है। लीना ने अपने आप को बचाने के लिए लटके सिर पर वार किया है, जिसके इलियट की मौत हो गई। इसके बाद डग उसकी मदद करने के लिए कहती है क्योंकि वो परेशान में कहीं नहीं पड़ना चाहती थी। वो पूछती है कि हमें हमें इसका क्या कर सकते हैं। डग डग कहता है कि वो लोग कोई ना कोई रास्ता निकाल लेंगे और कहता है कि उन्हें पहले आम बर्ताव करना होगा। इसके बाद वह काम बाहर काम करने के लिए जाता है और जब वापस आता है तो देखता है लीना वो अपने पिता के साथ है। उसके बीच में कुछ अजीब सी बातें होती हैं। डग अपने कमरे में चला जाता है। उस रात डग लीना से मिलने घर उसके घर आती है। लीना उससे माफ़ी मांगती है, कहती है कि घर में नहीं रह सकती थी इसलिए वह उसके माता पिता से मिलने चली आई। डग कहता है कि वो लोग इस वारदात को एक्सीडेंट बना सकते हैं, लेकिन लीना कहती है ये बहाना काम नहीं करेगा, इसलिए डग का एक नया प्लान बनाता है। लीना को कहता है कि जब वो पुलिस उससे पूछेगी यह कह दे कि उसके और इलियट के बीच लड़ाई हुई थी, उसके बाद इलियट चला गया था।
यह कहने के बाद डग इलियट की बॉडी को लेकर बोट में चला जाता है, लेकिन इससे पहले कि वो बोट में वहाँ से निकल पाती, गार्ड उसे देख लेता है और उसे मिसे हार्डवर्क कह के आवाज़ देता है। डग इलियट की तरह एक्टिंग करने लगता है, बोर्ड को लेकर वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह पुलिस की कार्रवाई चालू हो जाती है, उन्हें ये सब एक्सीडेंट लगता है। इसके बाद पुलिस लीना के घर पूछताछ करने आती है। डग कहता है कि लीना पुलिस वालों से बात कर रही है। डग ने उसे रात को बोर्ड के के एलियट के साथ सर पे बीम पे वार किया था, फिर शराब सिगरेट की मदद से बोट की में आग लगा दी थी, इसकी जिसके वो एक्सीडेंट नजर आ रहा था। डग अपनी आम जिंदगी जीने लगता है और वो बार में काम करता रहता है, जहाँ पे वो कुछ पुलिस वालों को ड्रिंक पिला रहा होता है और वो लोग उसी घटना के बारे में बात कर रहे थे। इसके बाद औरत को ड्राइविंग करते हुए दिखाया जाता है जो शहर में आ रही थी और औरत पुलिस से मिलने जाती है, जहाँ वह पुलिस से कहती है कि एलिट रस इस मामले में बहुत ही गंभीरता से ले रही है, क्योंकि ये लड़के के पास लाइफ इंश्योरेंस है जिसकी कीमत बहुत बड़ी है और ये पैसा लीना को मिलने वाला है, इसलिए इस मामले की जड़ तक हर पहलू की जांच करनी होती है। वारदात में क्या हुआ जाने के लिए वो औरत लीना से पूछताछ करने के लिए बुलाती है, पूछती है कि क्या उसने किसी के साथ चक्कर चल रहा है। लीना कहती है कि उसका किसी के साथ चक्कर नहीं है। बिना उस औरत के इन सवालों को परेशान हो जाती है, वहां से चली जाती है। पुलिस अपनी जांच पड़ताल जारी रखती है। उस गार्ड से पूछती है कि जिसने डक को रात में देखा था। इसके बाद पुलिस डक के पिता से बात करती है, उसे गार्ड से पूछता है उसे किस बात को लेकर शक है, तो गार्ड उसे बताता है कि रात में उसने देखा था कि वो एलिट की जगह कोई और हो सकता है। इसके बाद इंश्योरेंस एजेंट लीना के घर जाती है और वारदात की जगह को चेक करती है जिसके कुछ सबूत मिल सके। उसे वो टूटी हुई खिड़की मिलती है जो डक की मद, लेना की मदद से तोड़ी थी। इसके बाद वो एजेंट डक को घर जाती है और उसके माता पिता के बारे में उस दिन के बारे में पूछती है जब लीना उसे मिलने गई थी। डक के माता पिता बताते हैं कि लीना डक से मिलने आई थी। डक यह सब सुन रहा होता है, घबरा जाता है। वो लीना को कॉल करता है लेकिन उसके माता पिता को कार में आता देखकर कॉल काट कर देता है। इसके बाद वो लोग पुलिस स्टेशन जाते हैं जहां एजेंट उसे सवाल पूछती है कि उसके मुंह सच उगलाने की कोशिश करती है, लेकिन डक की लॉयर कहती है कि वो डक को इस मामले में नहीं फंसने देगी। इसके बाद डक नाव के पास जाता है, वो कहती है कि उसके पुराने नाव में मिलना चाहती है। डक वहां जाता है, लेना उसे लीना उसे कहती है कि उसे कुछ दिनों से एक दूसरे से दूर रहना होगा। ये कहने के बाद वो चली जाती है। डग अपने घर वापस आ जाता है, देखता है कि एजेंट की टीम वहीं आई हुई है। एजेंटों से कहता है उसके डक की उंगलियों के निशान और मुंह पर लारा लारा चाहिए। पुलिस कार में बैठाते हैं और एजेंट उसे फिर पूछताछ करने लग जाती है, लेकिन डग उसे कुछ नहीं बताता। डग उस पूरे मामले में अपने दोस्त माता पिता को बताता है। इस बीच पुलिस ब्लड सैंपल का मैच निकाल जाता है जो एजेंट ने उसे दिया था। डग अपनी बेगुनाही साबित करने की कोशिश करता है, लेकिन इस हर बार कोशिश नाकामयाब हो जाती थी। जैसे कि जिस माली ने तीनों को साथ में देखा था, पुलिस के उस तक पहुंचने से पहले उसे मार दिया जाता है। डग किसी तरह अपनी साइकिल लेकर वहां से भाग जाता है और घाट पर जाता है जहां उसे लीना मिलती है। जैसे ही वह जाता है, लीना उसे कपड़े फाड़ देती है, उसकी मदद के लिए चिल्लाने लग जाती है। ऐसा देखने की कोशिश करती है जैसे डग उसका रेप करने की कोशिश कर रहा है। पुलिस वहां जाती है, डग को पकड़ लेती है। डग पुलिस को कहता है कि वो लोग उसे जानते हैं और उसके ऊपर लगे इल्जाम हटाने का कुछ करना चाहते हैं।
एक पुलिस ऑफिसर उसे जाने देता है और डग वहाँ से लीना के होटल उसका सेल फोन ले जाता है। लेकिन जैसे ही उसे सेल फोन मिलता है वहाँ से लीना वहाँ जाती है और साथ ही एजेंट भी आ जाता है। इंश्योरेंस एजेंट कहता है कि उस फोन में उसी बेगुनाही का सबूत है। इसके बाद वह दोनों औरतें बाहर आ रही थी, तभी डग की एजेंट एजेंट के पैरों पे पड़ जाती है, जहाँ वैसा ही टैटू था जैसा लीना के पैर में था। उससे डग को पता चलता था कि एजेंट की लीना की दोनों की कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है और दोनों शुरुआत से लीना साथ दे रही है। उसे सारी बातें याद आने लगती है और उसे समझाता है कि यह बहुत बड़ा खेल है, खेल का मोहरा था।
जैसे कि जिस माली ने तीनों को साथ में देखा था, पुलिस के उस तक पहुँचने से पहले उसे मार दिया जाता है।
यहाँ ऐसा लगता है कि लीना उसे छोड़ के चली गई, लेकिन लीना प्यार में डग को वह सेल फोन छोड़ने का फैसला करती है, जिससे उसे बेगुनाही का सबूत था।
डग किसी तरह अपनी साइकिल लेकर वहाँ से भाग जाता है और घाट पर जाता है जहाँ उसे लीना मिलती है।
इसके बाद दोनों औरतें एलिट का इंश्योरेंस का पैसा लेकर फ्लाइट में बैठकर वहाँ से निकल जाती हैं।
जैसे ही वह जाता है, लीना उसे कपड़े फाड़ देती है, उसकी मदद के लिए चिल्लाने लग जाती है।
दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना मत भूलना।
ऐसा देखने की कोशिश करती है जैसे डग उसका रेप करने की कोशिश कर रहा है। पुलिस वहाँ जाती है, डग को पकड़ लेती है। डग पुलिस को कहता है कि वो लोग उसे जानते हैं और उसके ऊपर लगे इल्ज़ाम हटाने का कुछ करना चाहते हैं। एक पुलिस ऑफिसर उसे जाने देता है और डग को लीना की होटल में उसके सेल फोन ले जाने का कहता है, लेकिन जैसे ही वह सेल फोन मिलता है वहाँ से लीना वहाँ जाती है और साथ में एजेंट भी आ जाता है। एजेंट उसे फ़ोन कहता है कि उसे फ़ोन का बेगुनाही का सबूत उसे दे। इसके बाद वो औरत दोनों बाहर जा रही होती हैं, तभी डग की एजेंट नज़र की एजेंट की पैरों पे पड़ती है, जहाँ वैसा ही टूटा होता है जैसा लीना के घर में पैर में। एक पुलिस ऑफिसर उसे जाने देता है और डग वहाँ से लीना के होटल उसका सेल फोन ले जाता है, लेकिन जैसे ही उसे सेल फोन मिलता है वहाँ से लीना वहाँ जाती है और साथ ही एजेंट भी आ जाता है। इंश्योरेंस एजेंट कहता है कि उस फोन में उसी बेगुनाही का सबूत है। इसके बाद वह दोनों औरतें बाहर आ रही थी, तभी डग की एजेंट एजेंट के पैरों पे पड़ जाती है, जहाँ वैसा ही टैटू था जैसा लीना के पैर में था। उससे डग को पता चलता था कि एजेंट की लीना की दोनों की कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है और दोनों शुरुआत से लीना साथ दे रही है। उसे सारी बातें याद आने लगती है और उसे समझाता है कि यह बहुत बड़ा खेल है, खेल का मोहरा था। यहाँ ऐसा लगता है कि लीना उसे छोड़ के चली गई, लेकिन लीना प्यार में डग को वह सेल फोन छोड़ने का फैसला करती है, जिससे उसे बेगुनाही का सबूत था। इसके बाद दोनों औरतें इन एलिट का इंश्योरेंस का पैसा लेकर फ्लाइट में बैठकर वहाँ से निकल जाती हैं। दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना मत भूलना। डग, एलिट और लीना।